हेलो दोस्तों, आपका Rana Classes में स्वागत है। तो आज मैं सेंट्रल एसएससी के बारे में जो अपडेट दूँगा तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन पर बटन दबाना ना भूलें। तो सुप्रीम कोर्ट ने 2017 की जो एसएससी की जो परीक्षाएँ सेंट्रल लेवल पर जो होती है, वो परीक्षाओं को रद्द करने की हिमायत करते हुए सोमवार को कहा था कि छात्रों के हितों में राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी एनटीए या सीबीएसई नए सिरे से इनका आयोजन कर सकती है। तो एक तरह से इन्होंने परामर्श दिया है। हालाँकि कोर्ट ने इस मामले में कोई आदेश नहीं दिया है। इससे पहले अगस्त में कोर्ट ने इस परीक्षा के नतीजों पर रोक लगा दी थी। शीर्ष कोर्ट ने कहा कि इन परीक्षाओं में हुई धांधली के असली लाभार्थी का पता लगाना कठिन था, इसलिए इसे रद्द किया जाना चाहिए। जस्टिस एस ए बोबडे व एल नागेश्वर राव की पीठ ने केंद्र की इस दलील से असहमति जताई थी कि तकनीकी गड़बड़ी से फरवरी में संपन्न परीक्षाएँ दागी हो गई थी व इसके बाद एक प्रश्न पत्र की फिर से परीक्षा हुई थी। तो तेरह नवंबर तक है जो कि पीठ ने है जो कि जवाब मांगा है कि वह प्रगति रिपोर्ट के अवलोकन के बाद तेरह नवंबर तक अपना जवाब दाखिल करें। पीठ ने कहा, हमने इस परीक्षा के नतीजे की घोषणा पर रोक लगा दी क्योंकि ऐसा करके के लिए पहली नज़र में सामग्री थी, यह छात्रों के हित में होगा, इससे पूरी तरह निरस्त करके नए सिरे से इसका आयोजन हुआ। SSC CGL की परीक्षा के प्रश्न पत्र कथित रूप से लीक होने की वजह से कई दिन तक इसके लेकर विरोध प्रदर्शन हुआ था। तो एक तरह से कहा जाए आदेश तो नहीं था, लेकिन एक तरह से समझने वाला कि सीजीएल है जो कि रद्द हो जाएगी, क्योंकि इसमें जो गड़बड़ी, क्योंकि बड़े पैमाने पर इसका आयोजन कौन किसने गड़बड़ी की, क्या की, नहीं की, तो ये पता लगाना कठिन है। हालाँकि इस तरह का अगर कठिन है तो फिर मुश्किल है, क्योंकि ये तो एसएससी की जिम्मेवारी है। अगर रद्द होती है तो इसमें जो परीक्षा देने वाले परीक्षार्थी हैं, जो सही परीक्षार्थी हैं, ज़्यादातर तो सही होंगे, क्योंकि कुछ ही लोग के कारण ये परीक्षाएँ लीक होती है, पेपर लीक होता है, तो ये बड़ा नुकसान है। तो एसएससी को तो इस पर है जो कि अब कम से कम ध्यान देना चाहिए, और अगर संभव हो तो गड़बड़ी पता लगाने वाले को रिजल्ट को बाहर किया जाए। ये अगर हो सकता है, लेकिन ऐसी जब कोर्ट कह रहा है, एक परामर्श दे रहा है, तो रद्द करने, रद्द ही होने की संभावना है। तो ये अच्छी खबर तो उतनी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे इसमें परीक्षार्थी बहुत उम्मीद लगा कर बैठते हैं। एक तो जो परीक्षाएँ होती है उसकी प्रक्रियाएँ बहुत लंबी होती है, और रिजल्ट में फिर तो दो या तीन साल लग जाते हैं। तो कई बार सुनने में आया कि छात्र फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, फाइनल होने के बाद भी ज्वाइनिंग में एक साल, दो साल, तीन साल लग जाते हैं। तो ये अच्छी खबर नहीं है। तो इसी खबर के साथ धन्यवाद आप लोगों का।